Hello friends, I am back with another video. बात करेंगे इसमें construction of various types of test items. Friends, इससे पहले भी मैं असेसमेंट फॉर लर्निंग के कुछ वीडियोस बना चुकी हूँ। अगर आपने अभी तक ना देखे हो तो आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि test items होता क्या है। जब भी हम कोई टेस्ट ऑर्गेनाइज करते हैं या कोई टेस्ट का फॉर्मेट बनाते हैं तो जो भी जिस टाइप के भी हम उसमें test items होती हैं कि किस किस तरीके के क्वेश्चंस यूज कर रहे हैं, क्वेश्चंस को हम कहते हैं test item. जैसे कि एसे टाइप या फिर शॉर्ट आंसर क्वेश्चन या ऑब्जेक्टिव, उनको हम कहते हैं test items. A large number of standardized tests are constructed these days in order to check students level of learning. बहुत सारे टेस्ट किए जाते हैं आजकल ताकि स्टूडेंट के लर्निंग लेवल को देखा जाए। एंट्रेंस टेस्ट होता है, क्लास टेस्ट होते हैं, फॉर्मेटिव असेसमेंट्स होती हैं, समेटिव असेसमेंट में टेस्ट लिए जाते हैं। तो ये सारे टेस्ट, इन सारे में अलग-अलग तरीके के test items use होते हैं। अब बात करेंगे characteristics of test items की। क्या कैरेक्टरिस्टिक है? Written in statement form, statement form में होते हैं ये। नो प्लेस फॉर एम्बिग्यूटी, ऐसा नहीं है कि किस एक ही क्वेश्चन के दो दो मीनिंग निकल रहे हैं या कुछ मीनिंग या लैंग्वेज में दो मतलब नहीं निकल के आने चाहिए। Items are heart of testing situation. जब भी हम किसी चीज़ को टेस्ट कर रहे हैं या मान लीजिए कि हमने कोई चैप्टर पढ़ाया और हम उसका टेस्ट ले रहे हैं, तो जो हम उसमें आइटम यूज कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए एमसीक्यू का ले रहे हैं या ऑब्जेक्टिव मतलब या एसे टाइप ले रहे हैं, तो वो क्या है, हार्ट है कि हम उस पर पूरी टिका हुआ है कि हमें पता चले कि बच्चे की अचीवमेंट कितनी है उस पर्टिकुलर टॉपिक में। Should have appropriate difficulty value. ऐसा नहीं है कि आप बहुत ही आसान टेस्ट डाल दीजिए या फिर बहुत ही मुश्किल डाल दीजिए, क्योंकि अगर बहुत ही आसान रहेगा तो वो टेस्ट की वैलिडिटी नहीं रहेगी, वो लेवल नहीं रहेगा। और अगर बहुत ही मुश्किल होगा तो बहुत से बच्चे कर नहीं पाएंगे उस टेस्ट को, तो उसकी भी कोई वैल्यू नहीं है। तो मतलब डिफिकल्टी क्या है, एक मेंटेन रहनी चाहिए। Minimum scope for guess, guess work ज़्यादा नहीं होना चाहिए। जैसे ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट में हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा गेस वर्क होता है कि अगर बच्चे को नहीं भी आता है वो टेन ट्वेंटी करके या कुछ भी करके अक्कड़ बक्कड़ करके उसको टिक कर देते हैं, तो वो, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए टेस्ट में ज़्यादा। Should be related to specific content, किसी स्पेसिफिक कंटेंट से रिलेटेड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम बहुत सारी चीज़ों को मिक्स करके कुछ भी बना दे रहे हैं जो हमने पढ़ाई भी नहीं है बच्चों को। Should be independent और सेल्फ सफिशिएंट, एक क्वेश्चन दूसरे क्वेश्चन पे डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए। हर आइटम की क्या है, अपनी वैल्यू होनी चाहिए, अपनी वैलिडिटी होनी चाहिए। बात करें अब types of test items की, तो कितने तरह के होते हैं? तीन तरह के, ओरल, रिटन, प्रैक्टिकल। तो ओरल में क्या आएगा, वही टेस्ट जो हम छोटे बच्चों से लेते हैं कि हाँ पोइम सुना दो या वन टू सुना दो, तो वो ओरल में आ जाते हैं। रिटन या हमारे वाइवा वॉइस, रिटन में हमारा क्या आता है, जो हम लिखते हैं उसके लिए हमें ज़्यादा test items की ज़रूरत होती है, इसलिए मैंने सिर्फ उन्हीं के, अ, types of test item बताए हैं रिटन के ही।
प्रैक्टिकल में क्या आता है, जो हमारे प्रैक्टिकल्स होते हैं लैब्स वगैरह में, उन पे बेसिस पे जो वाइवा पूछते हैं, फिर वो सारी चीज़ें या प्रैक्टिकल करके दिखाना होता है, एक्सपेरिमेंट कोई करके दिखाना होता है। अब बात करें रिटर्न में कितने टाइप्स होते हैं, तो रिटर्न में हमारे पास दो टाइप होते हैं, एसे टाइप, objective type. अब एसे टाइप को हम सब्जेक्टिव टाइप भी कहते हैं, ये मतलब अपनी मर्जी है, कुछ बुक्स में इसको एसे टाइप और objective टाइप लिखा जाता है, क्योंकि किसी लोगों का मानना होता है कि हम शॉर्ट आंसर्स को ऐसे टाइप में नहीं गिन सकते, बट उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप सब्जेक्टिव टाइप या objective टाइप लिख सकते हैं। तो objective टाइप में हमारे पास क्या आते हैं, दो तरीके के होते हैं, एक रिकॉल टाइप और दूसरा रिकॉग्निशन टाइप। रिकॉल टाइप जैसे वर्ड ही बता रहा है, रिकॉल मतलब किसी चीज़ को याद करना, रिकॉग्निशन पहचानना। तो रिकॉल में क्या होगा, इसमें हमारे पास तीन जो मैंने यहाँ पे बात करी वो है simple recall, completion, short answer. Simple recall मतलब कि जैसे आपको सिंपल रिकॉल में क्या होता है, हम डायरेक्ट चीज़ों को रिकॉल करते हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया, जैसे कि मान लीजिए कोई आपसे पूछता है who is president of India या who is prime minister of India, तो क्या सिंपली एक चीज़ रिकॉल करना है, वो एक नाम है तो आप बता दे रहे हैं। कंप्लीशन, कंप्लीशन में अब हमारे पास आती है फिल इन द ब्लैंक्स, और इसमें एक चीज़ ध्यान रखने वाली है, फिल इन द ब्लैंक्स वो वाली ब्लैंक्स आएंगी जिनमें ऑप्शंस नहीं दिए जाते बॉक्स में। तो यहाँ पे क्या है, जैसे मान लीजिए कि कोई भी हमें सेंटेंस मिलता है, जैसे Himachal Pradesh is beautiful dash, तो यहाँ पे हम क्या फिल कर देंगे, स्टेट। तो ये क्या है, रिकॉल, हमने रिकॉल किया इस चीज़ को। शॉर्ट आंसर जिनमें बहुत ही शॉर्ट आंसर देना हो, वन लाइन टू लाइन या फिर मिनिमम मतलब बहुत कम कम शब्दों में आंसर देना हो। रिकॉग्निशन की अगर हम बात करें तो रिकॉग्निशन जहाँ पे हमें पहचानना पड़ रहा है चीज़ों को, रिकॉल कुछ नहीं करना पड़ रहा। जैसे कि ट्रू फॉल्स, या तो येस होगा या तो नो होगा। एमसीक्यू ऑप्शंस दे रखे हैं, उनमें से आप एक पहचानिए कि कौन सा ठीक है और टिक कर दीजिए। मैच, मैच द कॉलम में भी क्या होता है, सामने आंसर्स होते हैं ना हमारे पास, हमें सिर्फ रिकॉग्नाइज करना होता है कि कौन सा आंसर बेटर है या कौन सा आंसर एक्यूरेट है। फिर उसके बाद बात करें अरेंजमेंट की। अरेंजमेंट में आपने देखा होगा कि आपको जंबल वर्ड्स आते थे, तो वो जंबल वर्ड्स अरेंज करके लिखने होते थे। तो वहां पे क्या है, सारे आंसर हमारे पास है ना, लेकिन हमें क्या उसे अरेंज करना है, तो अरेंजमेंट। सब्सटीट्यूशन, सब्सटीट्यूशन में क्या होता है कि वर्ड सब्सटीट्यूट करने होते हैं, तो वो आंसर हमारे पास होता है, हमें बस देखना है कि वह कहाँ पे फिट होगा। अब बात करें एसे टाइप या सब्जेक्टिव टाइप items की, तो उसमें हमारे पास दो तरीके से होते हैं, एक शॉर्ट आंसर्स और लॉन्ग आंसर्स। शॉर्ट आंसर्स में क्या है कि थोड़ा लिखना होता है, मिनिमम थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स, या फिर लॉन्ग आंसर में क्या होता है हंड्रेड टू वन फिफ्टी या टू हंड्रेड, जितना भी हमें दिया हो। ये आंसर्स क्या है, मेमोरी पे बेसिस होते हैं, क्योंकि हमें पास्ट एसोसिएशन, एसोसिएशंस करनी होती हैं, पास्ट की चीज़ों को सोच के क्या है हम अपना आंसर फ्रेम करते हैं। इसमें क्या है कि सब्जेक्ट को कोई मतलब खुली छूट होती है कि वो कैसा भी आंसर लिख सकते हैं, हर कोई अपने तरीके से आंसर लिखता है। इस क्या चीज़ करने के लिए, मेजर करने के लिए ये यूज होते हैं कि पास्ट इवेंट्स की नॉलेज कितनी है, कितने अच्छे से कोई बच्चा एनालाइज कर पा रहा है चीज़ों को, इवेल्युएट कर पा रहा है, अपने मटेरियल को कितने अच्छे से ऑर्गेनाइज कर पा रहा है, अपने व्यूज को वर्ड्स में कैसे लिख पा रहा है सिस्टमैटिक वे में।
अब बात करें preparation of good essay type item. एक अच्छी एसे टाइप आइटम कैसे बन सकती है, क्या चीजें हैं जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए। नो एक्सटेंसिव आंसर, ऐसा नहीं है कि आप एसे टाइप भले ही ऐसा नहीं है लेकिन आप दो चार टॉपिक्स उठा के उसमें डाल दे रहे हो तो बच्चा क्या है कंफ्यूज हो जाएगा, कुछ भी इररिलेवेंट लिखता रहेगा तो वो वैलिडिटी नहीं रहेगी आंसर की, वो वैल्यू नहीं रहेगी। क्लियरली डिफाइंड प्रॉब्लम्स कि आप क्या पूछना चाहते हो वो क्लियरली डिफाइंड होना चाहिए क्वेश्चन में। ऐसा नहीं है कि आपने चार पांच लाइन का बड़ा सा क्वेश्चन लिख दिया और बच्चे को यही नहीं पता चल पा रहा कि आप पूछ क्या रहे हो। तो क्वेश्चन क्या है क्लियरली डिफाइंड होना चाहिए उसमें प्रॉब्लम कि क्या आप आंसर जानना चाहते हो उससे। स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शन मिलनी चाहिए कि वेटेज कितनी है इसकी, कितना टाइम लगेगा इसको, किस तरीके से एडजस्ट करना है क्वेश्चन को। सफिशिएंट टाइम, इतना टाइम मिलना चाहिए कि बच्चा प्रॉपरली उस आंसर को क्या है अरेंज कर सके। ऐसा नहीं है कि फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन पे ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाए, फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन हम इसमें ध्यान नहीं देते हैं। इसमें क्या है कि बस ये देखना, देखना होता है कि बच्चा किस तरीके से अपने थॉट्स को ऑर्गेनाइज कर पा रहा है, किस तरीके से प्रेजेंट कर पा रहा है। बात करते हैं फिर preparation of good objective type. एक अच्छा objective type test item हम कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। रेलेवेंट ऑप्शन होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आपने कोई, अ, मतलब क्वेश्चन दिया और ऑप्शंस कुछ और ही डाले जा रहे हो तो वो गलत हो जाती है बात। रेलेवेंट होने चाहिए option. Test what you actually taught, जो चीज़ आपने पढ़ाई है आप उसी चीज़ का टेस्ट लीजिए। ऐसा नहीं है कि आप फर्स्ट चैप्टर अभी पढ़ा रहे हैं और आप थर्ड में से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन डाल दे रहे हैं तो वो सिर्फ एक गेस वर्क होगा, तो वो गलत चीज़ हो जाएगी। लिमिटेड टाइम मिलना चाहिए, क्योंकि एमसीक्यूज में क्या है या ऑब्जेक्टिव टाइप में क्या है कि एक ही वर्ड का आंसर होता है जनरली, तो वो फटाफट बच्चे आंसर दे सकते हैं। अगर आप उन्हें ज़्यादा देर तक टाइम देते हैं तो वो फिर क्या है, फिर सिर्फ गेस वर्क करेंगे, कुछ कर नहीं रहे हैं उस वक्त वो। तो लिमिटेड टाइम मिलना चाहिए, स्मार्टली अरेंज्ड होने चाहिए कि जो आपके ऑप्शंस हैं वो आप इस तरीके से अरेंज करें कि बच्चे को थोड़ा दिमाग भी लगाना पड़े। ऐसा नहीं है कि आपने अलग-अलग तरह के एकदम ऑप्शन दे दिए तो बच्चे को आसानी से पता चल जाए कि हाँ कौन सा आंसर उसमें है उस क्वेश्चन का। तो स्मार्टली अरेंज्ड होने चाहिए। अब फ्रेंड्स अगर आप अपने क्वेश्चन को थोड़ी आंसर को थोड़ी और लेंथ देना चाहते हैं तो आप इसमें merits और demerits भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि ऐसे टाइप के merits हैं, इजी टू प्रिपेयर, आसानी से ये टेस्ट बनाया जा सकता है आइटम्स, क्योंकि क्या कुछ दिमाग नहीं ना लगाना पड़ता, सीधा बताना है कि हाँ अपने व्यूज इसके बारे में बता दो या फैक्टर्स बता दो किसी चीज़ के। क्रिएटिविटी को प्रमोट करते हैं क्योंकि बच्चा अपना आंसर क्रिएट कर रहा है। थिंकिंग को प्रमोट करते हैं क्योंकि वो बहुत सोच के लिख रहा है उस चीज़ को, क्रिएटिव वे में सोच रहा है। गेस वर्क को एलिमिनेट कर रहे हैं ये आंसर, क्योंकि ऐसा नहीं है कि टेन ट्वेंटी करके वो अपना आंसर नहीं लिख सकता, सोचना पड़ेगा, उसे अरेंज करना पड़ेगा अपने आंसर को। रिड्यूस चांस ऑफ कॉपिंग, अब एक वर्ड का आंसर तब तो कोई कॉपी भी कर ले, पंद्रह बीस लाइनों का आंसर या फिर एक पेज का आंसर कोई कॉपी नहीं ना करवा सकता, तो reduce chance of copying. Demerits क्या है इसके, नुकसान क्या है? मिनिमम वैलिडिटी, क्योंकि कोई भी कुछ भी लिखे जा रहा है, रिलायबल नहीं है उतने। रोट मेमोरी को ज़्यादा एनकरेज करते हैं, रट्टा मार रहे हैं बच्चे और लिख रहे हैं। टाइम कंज्यूमिंग है बहुत ज़्यादा, क्योंकि बहुत ज़्यादा लिखना पड़ रहा है। हैंडराइटिंग पे बच्चों को ध्यान देना पड़ता है, ग्रामेटिकल चीज़ों पे ध्यान देना पड़ता है।
Objective type test items की बात करें तो इसके merits क्या है? अवॉइड स्क्रैमिंग। ऐसा नहीं है कि आप रट्टा मार लीजिए और आप आंसर कर दीजिए। क्वालिटी होती है इनके इस आंसर्स में, क्योंकि कुछ ज़्यादा सोचना नहीं पड़ रहा है, डायरेक्ट अगर हमें पता है आंसर तो हम टिक लगा सकते हैं। टाइम बचाते हैं और ग्रामर वगैरह पे ज़्यादा फोकस नहीं होता, ना ही हैंड राइटिंग की कोई प्रॉब्लम आती है, क्योंकि जस्ट टिक लगाना है उसमें या फिर एक दो वर्ड्स लिखने हैं। Demerits क्या है? Difficulty in preparing good items, क्योंकि ये क्या है, एक बहुत ही स्मार्टली वे में बनाए जाते हैं। जैसे मैंने आपको पहले भी कहा कि जो ऑप्शन है वो भी रेलेवेंट होने चाहिए और जो क्वेश्चन है वो भी बहुत अच्छे होने चाहिए, तो बनाने में थोड़े डिफिकल्ट होते हैं। गेस वर्क बहुत ज़्यादा है इसमें, बच्चे गेस कर सकते हैं ईजिली। चीटिंग हो सकती है, जैसे आपने देखा ही होगा कि इशारे से आंसर पूछ लेते हैं या कुछ, तो चीटिंग बहुत हो जाती है इसमें। तो ये सारे इसके क्या हो जाएंगे, demerits. अब हम बात करेंगे प्रोसीजर फॉर टेस्ट कंस्ट्रक्शन। तो जब भी हम टेस्ट कंस्ट्रक्ट करते हैं, टेस्ट बनाते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, प्लानिंग करते हैं टेस्ट के लिए। उसमें हमारे पास दो चीज़ें आएंगी, डिटरमाइनिंग ऑब्जेक्टिव, कि हम क्या चीज़ पता लगाना चाहते हैं, ऑब्जेक्टिव क्या है हमारा, और दूसरा पॉइंट आएगा, मतलब sub point, analysis of curriculum and source material. क्या करिकुलम है, क्या सोर्स मटेरियल लेना है हमें जिससे हमें क्वेश्चंस बनाते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें प्लानिंग द टेस्ट में डिटरमाइनिंग ऑब्जेक्टिव की, तो हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है। जैसे मान लीजिए कि अगर हम मैथमेटिक्स का कुछ टेस्ट डाल रहे हैं तो उसमें हम क्या चेक करना कर, करेंगे, मतलब बच्चे की रीजनिंग की, कैसी वो रीजनिंग देता है, मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स होंगी, नॉलेज ऑफ यूनिट्स होगी। अगर साइंस रिलेटेड कोई टेस्ट है तो उसमें क्या होगा, साइंस रिलेटेड टेक्निकल टर्म्स होंगी, हाइपोथेसिस वगैरह के क्वेश्चन हो सकते हैं, कॉज और इफेक्ट के रिलेशन हो सकते हैं, नेचुरल इवेंट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो सकते हैं, साइंटिफिक एटीट्यूड से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो सकते हैं। तो मतलब जिस सब्जेक्ट के बारे में हम बना रहे हैं उसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम क्या चीज़ चेक करना चाहते हैं। फिर हम बात करते हैं analysis of curriculum and source material की, कि हम कहाँ से वो चीज़ लेंगे, किस तरीके से होनी चाहिए। जैसे हमने जो लेक्चर नोट्स दिए हैं उन्हीं बेसिस पे हम बनाएं, या क्लास में अगर वो चीज़ें डिस्कस हुई हैं तो उसी बेसिस पे बनाएं, या हम कैसी टेक्स्ट बुक है, क्या नोटबुक्स हैं, उनमें किस तरीके किस लेवल का हमने पढ़ाया या किस लेवल की इन्फॉर्मेशन दे रखी है उसके बेसिस पे बनाया जाए। मतलब करिकुलम और सोर्स मटेरियल को पूरी तरह से एनालाइज करके फिर आगे की प्रोसीजर हो। फिर हम क्या है, ड्राफ्ट बनाते हैं, preparing the preliminary draft of test. अब जब हम ड्राफ्ट बनाते हैं तो उसमें हमारा क्या चीज़ें ध्यान में रखते हैं कि ज़्यादा लर्निंग पे एम्फेसाइज ना हो, बल्कि मतलब लर्निंग रिकॉल, मतलब जैसे कि रोट मेमोरी, वो वाली लर्निंग पे, रोट लर्निंग पे ज़्यादा एम्फेसिस ना हो, बच्चे की नॉलेज लेवल को चेक किया जाए। और क्या है, क्योंकि ये क्या है, रफ ड्राफ्ट है ना एक तरीके से, तो ज़्यादा आइटम्स होनी चाहिए ताकि अगर आगे जाके हमें कुछ लगे कि ये वाला क्वेश्चन ठीक नहीं है तो हम उसकी जगह किसी और को ऐड कर दें। और आइटम्स के मार्क्स हमें बहुत प्रॉपरली चूज करने चाहिए कि किस आइटम को हम कितने मार्क्स अवार्ड करने वाले हैं। कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होना चाहिए कि जिसको बच्चे पढ़ते ही समझ जाए कि हाँ इसका ये आंसर है, तो वो उतना अच्छा नहीं लगेगा क्वेश्चन पेपर, उतनी डिफिकल्टी लेवल थोड़ा एक मेंटेन रखना चाहिए।
फिर उसके बाद हम क्या करते हैं, trying out preliminary draft of the test. अब जो हमने प्रीलिमिनरी ड्राफ्ट बनाया था उसको हम फाइनल कर देंगे, इवेल्युएट करेंगे उसके बाद टेस्ट items को कि क्या हमने वो ठीक बनाया, एक बार पूरा जैसे कि ओवरव्यू लेना, चेक करना। फिर उसके बाद क्या है कि फाइनल ड्राफ्ट तैयार हो जाएगा एकदम से कि हाँ हमने यही वाले क्वेश्चंस लेने हैं, उनको कितनी वेटेज दी जाएगी, किस क्वेश्चन को, किस क्वेश्चन में हम क्या चीज़ चेक करने वाले हैं, तो ये सारी चीज़ें उसमें आएंगी। अगर हमें लगता है कि किसी क्वेश्चन में कोई कमी है तो हम उसे चेंज कर देंगे। इसलिए हमने क्या किया था, पहले एक रफ के बाद एक ड्राफ्ट बनाने के बाद उसको इवेल्युएट किया और उस इवेल्युएशन के बाद अगर हमें उसमें कोई कमी लगती है तो उसको चेंज करने के बाद एक फाइनल ड्राफ्ट तैयार हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं guidelines for construction of test item. जब भी हम कोई टेस्ट आइटम बना रहे हैं तो हमारे दिमाग में क्या चीज़ें रहनी चाहिए। Keep in view the objectives of assessment. अभी मैंने जैसे आपको बताया कि क्या ऑब्जेक्टिव है, हम क्या चीज़ पता करना चाहते हैं, वो हमारे दिमाग में ज़रूर होनी चाहिए कि क्या लर्निंग आउटकम्स हम चाहते हैं, वो चीज़ मतलब ध्यान में रख के ही सारे items क्या प्रिपेयर करने चाहिए। Keep in view the coverage of syllabus और कंटेंट्स। हमने क्या चीज़ पढ़ाई है, क्योंकि हमने जो पढ़ाया हम उसके बाहर बच्चे को कुछ नहीं दे सकते करने के लिए, तो इसीलिए वो चीज़ बहुत ध्यान में रखनी चाहिए कि क्या सिलेबस में है, क्या उसके करिकुलम में है ये चीज़। Decide about the type of items और क्वेश्चंस, किस किस तरीके के हम क्वेश्चन डालने वाले हैं, उनकी कितनी वेटेज होगी, ये सारी चीज़ें क्या है पहले ही दिमाग में होनी चाहिए कि कितने हम एमसीक्यू डालेंगे, कितने फिल इन the blanks डालेंगे, ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी होती है। Keep in view the time allotted for administration of test. अगर आप मान लीजिए कि एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन बना रहे हैं तो उसके लिए कितना टाइम अलॉट होगा, ऐसे टाइप के लिए कितना टाइम अलॉट होगा, ये चीज़ें काफ़ी ध्यान में रखनी चाहिए। अब हम बात करेंगे general suggestion for constructing new type items, कि मान लीजिए अगर हम कुछ नए तरीके न्यू टाइप items बना रहे हैं तो उसके लिए हमें क्या चीज़ ध्यान में रखनी होगी। डेफिनेट आंसर्स होने चाहिए उसके, मतलब ऐसा नहीं है कि कुछ डाउटफुल या कुछ एम्बिग्यूटी के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। डेफिनेट आंसर्स आए कि प्रॉपर आंसर आए, बच्चे को ईजिली पता चले। करिकुलम से होनी चाहिए वो चीज़ कि ऐसा नहीं है कि करिकुलम के बाहर से आप कुछ डाल दें। ये थोड़ा थोड़ा guidelines for construction of test item जैसा ही रहेगा, बट जस्ट आप अपने क्वेश्चन आंसर को लेंथ देने के लिए ये कर सकते हैं। प्रॉपर स्पेस मिलनी चाहिए। जैसे आपने देखा होगा कि छोटे बच्चों का क्या होता है कि जो क्वेश्चन की शीट होती है उसी पे उन्हें आंसर लिखना होता है, तो अगर आप दो तीन लाइन का आंसर दे रहे हो और उसके लिए एक लाइन छोड़ रहे हो तो वो बात गलत है। तो क्या है, प्रॉपर स्पेस मिलनी चाहिए, नंबर ऑफ चॉइसेस होनी चाहिए। अगर एमसीक्यू आप क्वेश्चन दे रहे हो तो एटलीस्ट उसमें चार चॉइस होनी चाहिए, चार या तीन, इससे कम नहीं होनी चाहिए। अगर आप मैच द कॉलम दे रहे हो तो उसमें पाँच दस मैच द कॉलम होने चाहिए ताकि बच्चे के पास कोई चॉइस तो हो। सेट ऑफ items, जो एक आइटम आप डाल रहे हो वो एक ही टॉपिक से जुड़ी हो, ऐसा नहीं है कि आप बहुत सारे टॉपिक्स को मिक्स करके एक आइटम बना दो। स्कोरिंग मेथड जो है वो पहले ही डिसाइड होना चाहिए कि किस क्वेश्चन पे कितने मार्क्स मिलेंगे। रैंडम प्रेजेंटेशन होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि एक टॉपिक से सारे रिलेटेड क्वेश्चन आप पहले सेक्शन ए में डाल रहे हो फिर बी से डाल रहे हो, ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए। डायरेक्शन होनी चाहिए, शॉर्ट टू द पॉइंट होनी चाहिए चीज़ कि आप बच्चे से क्या पूछना चाह रहे हो। बहुत सारी items अलग अलग तरीके के डालने की कोशिश करनी चाहिए। इंडिपेंडेंट एंड कंप्लीट होनी चाहिए, एक आइटम दूसरी आइटम पे डिपेंड ना हो। तो इस तरीके से क्या है कि हम एक अच्छा अ, मतलब टेस्ट क्या है कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। ये सारी बातें हमें ध्यान में रखनी होती है जब भी हम कोई टेस्ट कंस्ट्रक्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर ये क्वेश्चन हमें आता है construction of various types of test items, तो सबसे पहले हम उसमें लिखेंगे characteristics of test items, types के बारे में बात करेंगे, फिर preparation of subjective and objective items के बारे में बात करेंगे, फिर उसी के साथ उसके merits एंड demerits के बारे में बात करेंगे, फिर प्रोसीजर फॉर टेस्ट कंस्ट्रक्शन की बात करेंगे, फिर उसके बाद guidelines for construction of test item and guidelines for construction of new type of items, इसकी बात करेंगे। तो यहाँ पे ये आंसर कंप्लीट होता है। Thank you so much, take care and stay connected for more videos.